यह लक्षड सरीर में दिखाई देने लगता है जब लीवर कभी भी खराब होना सुरू होता है समय रहते अगर पहचान ले तुब बस सकते हैं नमस्कार दोस्तों स्वागत है रोगा नुसार में एक बहुत ही खास और बहुत ही इंपार्टेंट वीडियो के साथ है जी है दो कई बार मरीज को महिनों तक नहीं पता चलता कि उसका लीवर डैमेज है ऐसे में आपको लच्छडों की जानकारी होगी तो आप बिमारी का पता जल्दी लगा सकते हैं दोस्तों जिस प्रकार किड़नी हमारे सरीर के लिए उप्योगी है किड़नी हमारे मूत्र को फिल्टर करती है हमारे सरी को फिल्टर करती है और हमारे किड़नी हमें हमारे सरी के कई बिमारियों से बचाती है उसी प्रकार लीवर भी हमारे सरी के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट होता है दोस्तों खून से विसाक्त पदार्थों को निकालने से लेकर खाने को ठीक से पचाने तक का करें लीवर ही करता है यह मेटाबॉलिज में से लेकर पूरे सरीर के फंक्सन को संतुलित करता है लीवर में जरा से भी गड़बड़ी पूरे सरीर पर असर डालती है और इसके संकेत आपको कई तरह से मिलते हैं लेकिन अगर समय रहते इसे जान लेते हैं पहचाल लेते हैं तो हम कई गंभीर बिमारियों से और लीवर को खराब होने से बचा सकते हैं जो कि आज हम आपको बताएंगे लेकिन इसे जानने के लिए आपको वीडियो पूरी देखनी होगी क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपसे कोई भी खास जनकारे छुटे तो वीडियो को अन्त तक जरूर देखें दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक कना ना भोलें इससे हमारा मोटिवेशन अप होता है साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाने के साथ ही आउल नोटिफिकेशन को जरूर आन कर लें ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको आपके मुबाइल पर मिल जाए इसके लिए आल नोटिफिकेशन को जरूर सेलेक्ट करें नमबर एक जिया दोस्तों लेवर की खराबी की वज़े से रोगी को बुखार आता है और उसके मुझ का स्वाद भी बिगड़ जाता है यही नहीं उसके मुझ में बदबू भी आने लगती है नमबर दो मुझ से गंदी बदबू आने के कई कारण है लेवर का खराब होना भी उने कारणों में से एक है लेवर के खराब होने पर मुझ से गंदी बदबू इसलिए आती है क्योंकि मुझ में अमोनिया ज्यादा रिस्ता है नमबर तीन तवचा दोस्तों तवचा में खुजली होना एक सामाने समस्या है जिसे हम अकसर नजर अंदाज कर देते हैं लेकिन लेवर में खराब होने के कारण भी तवचा में खुजली की समस्या होरती है दरासल लेवर खराब होने पर इसमें बनने वाला बाइल जूस आपकी खून में घुलने लगता है यह बाइल जूस जब तोचा के नीचे जमने लगता है तो खुजली शुरू हो जाती है नमबर चार दोस्तों यदि अपकी तोचा का रंग उड़ गया है और उस पर सफेद रंग के धब्बे पढ़ने लगे हैं तो समझे कि लीवर खराब हो रहा है लीवर खराब होने का एक और संकेत है कि इसकी छतिगरस्त होने लगेगी और यह थकान भी इस पर दिखाई देगा नमबर पांच दोस्तों कई बार हमारी तोचा के नीचली रेखाएं नजर आने लगती हैं यह सरी में ओस्टोजन की मात्रा बढ़ जाने के कारण होती हैं यह नीले रंग की रेखाएं यह इस बात का संकेत है कि लीवर ठीक से काम नहीं कर रहा है आम तोर पर यह नीली रेखाएं चेहरे और पैरों में दिखाई देती हैं